नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। बहुत बड़ी खबर, महिलाएँ भी बनेंगी artillery रेजिमेंट का हिस्सा, जल्द ही के नौ वज्र और बोफोर्स जैसे लड़ाकू हथियार चलाती आएँगी नजर। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने बताया कि सरकार ने 20 मार्च 2023 को artillery रेजिमेंट में महिलाओं को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। Artillery रेजिमेंट में विभिन्न कैलिबर की बंदूकें, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलें, बंदूकें, मोटा शामिल होते हैं। Artillery में महिला अधिकारियों को शामिल करने का निर्णय 20 मार्च को लिया गया था। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने 31 मार्च को लोकसभा में ये जानकारी दी थी। वो वडोदरा से भाजपा सांसद रंजनबेन धनंजय भट्ट के एक सवाल का जवाब दे रहे थे, जिन्होंने पूछा था कि क्या सरकार का artillery इकाइयों में महिलाओं को शामिल करने का प्रस्ताव है और यदि हाँ, तो इस संबंध में अब तक क्या कदम उठाए गए हैं। मंत्री ने अपने एक लाइन के जवाब में कहा था, सरकार ने 20 मार्च 2023 को artillery रेजिमेंट में महिलाओं को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने जनवरी में घोषणा की थी कि artillery रेजिमेंट में महिला अधिकारियों को शामिल करने का प्रस्ताव सरकार को भेजा गया है। जनरल ने उस समय कहा था कि सेना में लैंगिक सशक्तिकरण एक वरीयता वाला क्षेत्र है और महिलाओं से artillery में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद की जाती है। सेना में लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए भारतीय सेना ने artillery में महिला अधिकारियों को शामिल करने का फैसला किया है। बता दें, ये भारतीय आर्मी के सबसे महत्वपूर्ण हिस्सों में से एक है। इससे महिलाओं को उनके कौशल और क्षमताओं के हिसाब से बड़ी रैंकों तक पहुँचने में मदद मिलेगी। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने गुरुवार को साल की पहली कॉन्फ्रेंस करते हुए इस बात की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भारतीय सेना के artillery रेजिमेंट में महिला अधिकारियों को कमीशन किया जाएगा। इसके लिए सरकार को प्रस्ताव भेज दिया गया है। Artillery रेजिमेंट है सेना का महत्वपूर्ण हिस्सा। बताते चले कि इन्फेंट्री के बाद भारतीय सेना में artillery रेजिमेंट दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा है। इसे आर्म ऑफ डिसीजन भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि artillery रेजिमेंट मिसाइलों, बंदूकों, 105 मिलीमीटर फील्ड गन, ऑटोमेटिक बंदूकों, रूसी स्मच, ग्रेड यूनिट, मोटा, रॉकेट लॉन्चर और यूएवी वाहनों से लैस है।
कहर बरसता है गोलों का, गोले दिखाई नहीं देते कहाँ से आ रहे हैं, एंड बड़ा डिवास्टेटिंग इफेक्ट होता है जहां पर वो गिरते हैं, बड़ी तबाही होती है।
इसके अलावा artillery में लगभग 300 रेजिमेंट है। हर रेजिमेंट में 18 बंदूकें और कुछ 5000 अधिकारी होते हैं।
Artillery की भूमिका अपने फायर पावर से
Artillery में शामिल होने वाली महिला अधिकारी जल्द ही के नौ वज्र और बोफोर्स हॉवित्जर जैसे लड़ाकू हथियारों का संचालन करती नजर आएँगी।
की क्षमता को इस हद तक चेंज करना है कि उसकी युद्ध की इच्छा शक्ति टूट जाए।
Jai Hind.
Of women officers in the Regiment of Artillery. Now this is something which we have decided we must do, and this proposal has been forwarded to the government, and we hope that will, this will be accepted.